Hello everyone, I hope you all are doing very well. Today's subject is GK, chapter 11, identify the animal. आपको यहाँ पे एनिमल्स की पिक्चर्स बनी हुई है और यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स लिखी हुई हैं हिंट के लिए। तो आपको क्या करना है, हेल्प बॉक्स के थ्रू यहाँ पे फिल करना है कि ये कौन सा एनिमल है। तो first one is this large antelope is found in some parts of Africa and is one of the fastest running animals. ये क्या है, एक लार्ज एंटीलोप है जो कि अफ्रीका के कुछ भागों में पाया जाता है और ये रनिंग में बहुत ही फास्ट है। तो ये कौन सा एनिमल है, आप लोगों के यहाँ पे हेल्प बॉक्स बने हुए हैं। हेल्प बॉक्स में से कौन सा है ये, ये है आपका वाइल्ड बीस्ट। कौन सा एनिमल है, वाइल्ड बीस्ट। तो यहाँ पे हम लिखेंगे wild beast. Second one is this nocturnal animal look like a bandit with a black mask over its eyes. ये एक नेचुरल एनिमल जो किसकी तरह दिखता है, ऐसा लग रहा है जैसे कि बैंडिट है, यानी कि नीचे झुका हुआ है और इसके फेस में क्या है, black mask over its eyes. जैसे मास्क की तरह नहीं होता है, जैसे मास्क आप लोगों ने पहना होगा आईज में, उस तरीके से इसकी आईज लगती हैं ब्लैक मास्क की तरह। तो ये कौन सा एनिमल है, ये है आपका रैकून। कौन सा एनिमल है, रैकून। तो यहाँ पे हम फिल करेंगे raccoon. Next one is this animal has very strong jaws and is known for its ability to produce a laughing sound. ये जो एनिमल है इसके काफी स्ट्रॉन्ग जॉज है, यानी कि जबड़े हैं, और इसकी क्या एबिलिटी है कि ये ऐसे साउंड निकाल सकता है, हंसने वाली साउंड निकाल सकता है, ऐसा लगता है कि ये लाफ कर रहा है। तो ये कौन सा एनिमल है, ये है आपका हाइना। कौन सा एनिमल है, हाइना। तो हम यहाँ पे लिखेंगे hyena. Fourth one is this animal is found in Australia. ये एनिमल ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। It lays eggs, ये एग्स देता है, and has a duck like snout. और इसका मुंह कैसा होता है, इसका मुंह डक की तरह होता है। जो इसकी चोंच है वो किसकी तरीके से, इसका जो मुंह बना है वो डक की तरह दिखता है। तो ये कौन सा एनिमल है, ये एनिमल है आपका प्लेटिपस। कौन सा एनिमल है, प्लेटिपस। तो हम यहाँ पे लिखेंगे platypus. Next is this animal lives in Africa. ये जो एनिमल है ये अफ्रीका में रहता है and is also called an ant bear. इसको क्या कहा जाता है, एंट बियर भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है, because it eats एंट, क्योंकि ये क्या करता है, एंट्स को यानी कि चींटियों को खाता है, इसलिए इसको एंट बियर भी कहा जाता है। और इसका क्या नेम है, इसका नेम है आपका आर्डवर्क। क्या है, aardvark.
And last one is this animal look like a camel without a hump. ये क्या है? एक ऐसा animal है जो कैम, कैमल की तरह दिखता है लेकिन इसका हम्प नहीं है, without a hump. It is used as a beast of burden. इसका यूज कैसे किया जाता है? As a beast of burden like sheep. It also give us wool. और शीप की तरह ये भी हमें क्या देता है? वूल देता है। तो ये कौन सा animal है? ये है आपका लामा। कौन सा animal है? लामा। तो इनको आपको पूरा फिल करना है और बुक में इसको कंप्लीट करके फिल करके रखना है और कॉपी में भी इसको फिल करना है। Okay, thank you for watching, bye bye, take care.